नींद ना आने की समस्या यानी कि अनिंद्रा की समस्या को सात दिन में एकदम जड़ से ठीक करने के लिए आपको बेहतरीन सा उपाय बता रही हूँ। आजकल भागदौड़ भरी ज़िंदगी में दोस्तों, सभी को जो है ना कहीं ना कहीं अनिंद्रा की समस्या बहुत ज़्यादा परेशान करती है, क्योंकि दिन भर हम काम के पीछे दौड़ते रहते हैं और अपनी सेहत की तरफ़ बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं खान पान की तरफ़ बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं। तो ये समस्या जो है ना कभी ना कभी हर किसी को परेशान करती है। कभी काम के कारण थकान ज़्यादा हो जाएगी, कभी शरीर में कुछ भी विटामिन्स की कमी हो जाती है तो उसके कारण भी ये समस्या आ जाती है। और सबसे बड़ा कारण होता है काम की टेंशन, जो आपके अनिंद्रा की समस्या को बढ़ावा देती है। और जिनको भी ये समस्या होती है ना दोस्तों, उनको ना तो दिन भर काम में मन लगता है, क्योंकि नींद सही से नहीं होती है ना तो आपका काम में भी मन नहीं लगता है, चिड़चिड़ापन हो जाता है, कहीं सर में दर्द हो जाता है। तो अगर आप इस समस्या से परेशान है ना तो ये नुस्खा आज से ही आजमाना शुरू कर देना। आप देखेंगे सात दिन में जो है ना, आपको पूरा पूरा फ़ायदा नज़र आ जाएगा दोस्तों। तो इस नुस्खे के लिए सबसे पहले हमें क्या क्या सामग्री लेनी है वो यहाँ पे आपको मैं बता रही हूँ। सामग्री ऐसी रहेगी जो घर में आपको आसानी से मिल जाएगी और नहीं भी है तो कोई ज़्यादा महँगी नहीं है। आप थोड़ी थोड़ी लाकर इसे सप्ताह भर आजमा कर देख लेना। यहाँ पे आप देख रहे हैं हमने लिया है दोस्तों काली मिर्च और साइड में आप देख रहे हैं एक कटोरे में हमने ले लिया है दही। तो काली मिर्च, दही और कुछ चीज़ें और लगेंगी इसके साथ में, जो वो भी आपके घर में आसानी से मिल जाएँगी। इन्हीं के साथ में ये नुस्खा हम आजमाएँगे। इसके साथ में जो दूसरी चीज़ हम ले रहे हैं वो है हमारे पास सौंफ दोस्तों, जो खाना खाने के बाद में आप किसी किसी को आदत होती है सौंफ खाने की, जो बारीक वाली सौंफ आती है ना, वो सौंफ हमने यहाँ पे ले ली है। आप इसकी जगह पे बड़ी सौंफ ले सकते हो और ये बारीक वाली सौंफ भी ले सकते हो, जो आपको सही लगे, जो आपके घर में रखी हो ना दोनों में से, क्योंकि दोनों के फ़ायदे सेम है। बस फ़र्क इतना होता है, ये छोटी सौंफ जो होती है ये हल्की सी सॉफ्ट होती है खाने में, इसमें रेसे ज़्यादा नहीं आते हैं, और बड़ी सौंफ होती है उसमें थोड़े से रेसे ज़्यादा होते हैं, जो आप चबाकर खाते हैं तो रेसे रेसे से आपके मुंह में आते हैं। बस इतना ही फ़र्क होता है, बाकी फ़ायदे इनके सेम होते हैं। तो मैं आपको इसलिए बोल रही हूँ आप कौन सी भी सौंफ यहाँ पे ले सकते हो, क्योंकि हम इसका इस्तेमाल करेंगे ना तो इसको हमें पाउडर बनाकर इस्तेमाल करना है, इसलिए आप दोनों में से कोई भी सौंफ ले सकते हो और उसको छान के आप इस्तेमाल कर सकते हो अगर आपको लगे रेसे ज़्यादा है तो। तो यहाँ पे जैसे हमने काली मिर्च ली है, दस ग्राम आपको काली मिर्च लेनी है और पचास ग्राम आपको सौंफ लेनी है। दोनों को सबसे पहले अच्छे से बीन लेना है, यानी कि चुन लेना है, इसमें कोई भी कंकड़ या पत्थर नहीं होना चाहिए, नहीं तो क्या होता है इसका पूरा टेस्ट खराब हो जाएगा दोस्तों। इसलिए मैं आपको बोल रही हूँ हल्का सा इसमें से हाथ निकाल लेना, जिससे पूरे अच्छे से ये साफ हो जाए। उसके बाद में आपको क्या करना है, दोनों चीज़ों को अलग अलग छोटा ग्राइंडर जार होता है ना अपने घर में जो मसाला बनाते हैं हम डेली, छोटा वाला जार, उसके अंदर डाल के पीसना है आपको। दोनों को अलग अलग पीस लेना है और फिर आप साथ में इसे मिक्स कर सकते हो लास्ट में, क्योंकि क्या होता है किसी चीज़ को पीसने में टाइम लगता है, किसी को छानना पड़ता है और किसी को नहीं छानना पड़ता है। जैसे सौंफ है, बड़ी सौंफ आप लेंगे तो उसको पीस के आपको छानना पड़ेगा, काली मिर्च है वो एक बार में ही बारीक हो जाएगी। तो इसलिए मैं बोल रही हूँ अलग अलग पीस कर और लास्ट में मिक्स कर लेना। अगर सौंफ को लगे आपको छानना है तो छान लेना पाउडर को, फिर मिक्स कर लेना दोनों को। वो तो हो गया हमारा पाउडर तैयार दोस्तों। अब अगली जो चीज़ इसके साथ में आप लेंगे, यहाँ पे हमें लेना है कम से कम 200 से 250 एम एल, ढाई सौ एम एल मानकर चलिए आप दही लेना है आपको डेली ताज़ा बना हुआ अपने घर में बनाएं आप ताज़ा और फिर इसका इस्तेमाल करें। दही में आपको क्या करना है, एक कप जो चाय वाला होता है ना उतना आपको पानी डाल लेना है दही के अंदर और उसको आप रई से बिल्कुल अच्छे से चला लेना या चम्मच से बहुत अच्छे से मिक्स करना, यानी कि आपको इसका मट्ठा बना लेना है। जो घर में छोटी दाल घोटनी होती है ना, मथनी होती है, उससे इसको आप दो मिनट के लिए मथ लेना। तो ये हो जाएगी जैसे हमारी दादी नानी बोलती थी अध बिलोई दही, तो ये मट्ठा तैयार हो जाएगा। पहले नानी दादी जो थी हमारी वो अध बिलोई दही बोलते थे, आजकल मट्ठा बोल देते हैं, बस इतना ही फ़र्क होता है। इसको आप जो है ना तैयार कर लेना और इसमें आपको डालना है उसके बाद में एक चम्मच भरकर शहद। शहद भी अच्छे ब्रांड का होना चाहिए। आजकल क्या है बाज़ार में जो होती है चीनी की चाशनी, गुड़ की चाशनी बनाकर दे देते हैं, तो इस तरह का नहीं, अच्छे ब्रांड का लेना या फिर जैसे मैंने बताया घर में तुड़वाया हुआ होता है तो आप वो ले सकते हो। एक चम्मच आपको शहद डालना है और जो आपने सौंफ और काली मिर्ची का पाउडर बनाया था, आधा चम्मच इसके अंदर आपको वो डालना है दोस्तों। एक चम्मच तक डाल सकते हैं, अगर आप बड़े हैं ना तो एक चम्मच तक भी आप डाल सकते हो इसके अंदर। आप फिर फ़ायदा देखना, एक चम्मच वो पाउडर और एक चम्मच आपको शहद मिक्स करके ये आपको सुबह सुबह नाश्ते के पहले खाना है। नाश्ते के पहले इसे खाना और फिर आप नाश्ता कर लेना दोस्तों। सात दिन में आपको पूरा पूरा फ़ायदा जो है नज़र आएगा, आप आजमा कर देखना, रेगुलर करना आप। इसके साथ साथ दूसरा जो नुस्खा आपको करना है, ये दिन में आप किसी भी समय ले सकते हो दोस्तों। ऐसा नहीं है कि सुबह या शाम को ही लेना है आपको, नहीं, दिन भर में किसी भी समय, खाने के बाद में, खाने के पहले, दोपहर के खाने के पहले या बाद में, जब भी आपको समय लगे, शाम से पहले पहले आप इस नुस्खे को ले लेना। इसमें आपको क्या करना है, आपको लेना है एक नींबू। डेली आप एक मीडियम साइज़ के नींबू का इस्तेमाल करेंगे, चाहे आप रस निकाल कर रख लें और तीन चम्मच रस जो है आप इस्तेमाल कर सकते हो। अब आपको करना क्या है, एक गिलास गुनगुना पानी लेना है। एक गिलास गुनगुने पानी में और तीन चम्मच नींबू का रस डालकर दिन में किसी भी समय आप एक बार ज़रूर लें।
जब भी आप ये नुस्खे आजमाने लगे तो तीनों जो नुस्खे हैं ना इसके, वो साथ में आप आजमा सकते हो। ऐसा नहीं है कि अलग अलग आजमाए, नहीं, एक साथ आप आजमा सकते हो। इसी के साथ अगला जो नुस्खा बता रही हूँ आपको, उसमें आपको क्या करना है, ये हमारे पास है छोटी अरड़ दोस्तों, इसको अरितकी भी बोलते हैं। जब भी आप ये लेकर आए, किसी आयुर्वेद के स्टोर से ले आए और अच्छे से आपको ये मिल जाता है, बहुत बढ़िया मिल जाएगा, आप देख कर लाएंगे। ये इस तरह की होती है, थोड़ी सी सूखने के बाद में ब्लैक कलर हो जाता है इनका और कच्ची रहती हैं जब तक ये हरी रहती हैं। तो सूखा कर इसे स्टोर करते हैं तो काफ़ी लंबे समय तक चलती है। हरितकी लाकर आपको सेक कर रख लेना है। आप चाहें तो इसमें दो चार ड्रॉप पानी डालकर सेक लेना, पचास ग्राम ले आना, काफ़ी दिन तक चल जाएंगी। और चाहें तो आप इसे सूखा ही कढ़ाई में डाल के सेक सकते हो। और रोज़ाना आपको दिन में एक हरितकी अपने मुंह में डालकर और इसको बहुत देर तक चूसते रहना है दोस्तों, इसको धीरे धीरे खाना है आपको। हालांकि इसका जो स्वाद होता है ना, वो थोड़ा सा कसेला होता है, खाने में आपको ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन फ़ायदा बहुत करेगा। सेहत के लिए, पेट के लिए बहुत बढ़िया होता है और आपकी अनिंद्रा की समस्या को झट से दूर करता है दोस्तों। दिन में किसी भी समय खाने के बाद में आप इसे ले सकते हो, यानी कि दोपहर के खाने के बाद में आप इसे मुंह में रख लें और एक दो घंटे तक आप टॉफ़ी के जैसे इसे चूसते रहें। लगातार करना ये तीनों नुस्खे एकदम फ़ायदा करेंगे आपको। इनके साथ साथ आप एक्सरसाइज और थोड़ी बहुत वॉक ज़रूर किया कीजिए, अच्छी होती है सेहत के लिए, निंद्रा की समस्या को दूर करने के लिए। तो ये था हमारा आज का नुस्खा दोस्तों। अगर आपको मेरे नुस्खे पसंद आते हैं ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, वीडियो को शेयर करना और कमेंट करके बताना नुस्खा कैसा लगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।